नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? लश्कर तैयबा के दो टेररिस्ट इस समय पे पकड़े गए और इन टेररिस्ट को पुलिस फोर्सेज ने नहीं पकड़ा, गाँव वालों ने पकड़ा। जम्मू एंड कश्मीर की रियासी डिस्ट्रिक्ट के अंदर एक गाँव है जिसका नाम है राजकोटांकरा। वहाँ पे दो लोगों को पकड़ा गया, उसमें से एक इंडिविजुअल है तालिब हुसैन शाह और ये जो तालिब हुसैन शाह है ये BJP के माइनॉरिटी मोर्चा IT cell chief था। मतलब बेसिकली इसने BJP पार्टी ज्वाइन की और अभी 9 मई 2022 को इसको माइनॉरिटी मोर्चा IT cell chief बनाया गया था। ये अपने आप में एक बड़ा ही आप कह सकते हो अजीब सी न्यूज है। आपको पता है कि BJP one of the largest, इस समय पे तो आप कह सकते हो कि इस इंडिया की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है। अब होता यह है कि जब सरकारी नौकरी में आप एंट्री मारते हो पुलिस में या किसी सिविल एडमिनिस्ट्रेशन में भी, तो आपके अंदर बहुत सारे बैकग्राउंड चेक्स होते हैं। आपका पुलिस वेरिफिकेशन होता है, ओवरऑल आप कहाँ पे रहते हो उसका वेरिफिकेशन होता है। किसी भी अगर आप सरकारी नौकरी में जाते हो, किसी प्राइवेट नौकरी में भी जाते हो, तो कम से कम ज्यादातर जगहों पे एक बार तो आपका पुलिस वेरिफिकेशन कराया ही जाता है। इनफैक्ट अगर आप किसी बड़े शहर में घर भी किराए पे लोगे ना, तो भी एक छोटा मोटा पुलिस वेरिफिकेशन होगा। हालाँकि वो फर्जी टाइप का पुलिस वेरिफिकेशन होता है, आपको जाना भी नहीं पड़ता, बट हाँ एक फॉर्मेलिटी है। बट पॉलिटिकल पार्टीज का ये जो ज्वाइनिंग प्रोसेस है ये अपने आप में बहुत ज्यादा सिंपल है और ये बात खुद BJP के एक एग्जीक्यूटिव पॉइंट आउट कर रहे हैं। BJP पार्टी के जो पार्टी स्पोक्स पर्सन है आर एस पठानिया साहब ने बोला कि भाई देखिए, इन लोग का प्लान शायद कुछ ऐसा रहा होगा कि BJP के अंदर एंट्री मारेंगे, जो BJP के टॉप लीडर्स हैं उनके सिक्योरिटी डिटेल्स को जानेंगे और हो सकता है कि उनके खिलाफ किसी प्रकार के अटैक की भी यहाँ पे प्लानिंग हो। और खुद BJP की जो पार्टी मेंबर्स हैं वो BJP की सिस्टम को ब्लेम कर रहे हैं कि ऑनलाइन मेंबरशिप का सिस्टम है, केवल BJP के अंदर ही नहीं दोस्तों, जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज है ज्यादातर की वेबसाइट पे आप जा सकते हो, अपने डिटेल्स वहां पर रजिस्टर कर सकते हो। एक छोटी सी फीस होती है, सौ रुपए तक की होती है, ज्यादा नहीं होती है, एग्जैक्टली मैंने तो कभी देखा नहीं है। वो पे करके आप BJP के मेंबर बन सकते हो। उसके ऊपर थोड़ी बहुत कंडीशंस वगैरह हैं कि आपको इतने दिन में पार्टी ऑफिस जाना है, इतने लोगों से मिलना है, बट वो सब कंडीशंस नहीं भी करेंगे तो भी पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। हाँ, अगर कोई सरकारी नौकर है तो ओवरऑल वो नहीं ज्वाइन कर सकता, वो पॉलिटिकल पार्टी तो ज्वाइन कर सकता है, लेकिन अगर पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन करेगा तो उसकी नौकरी के ऊपर कुछ प्रॉब्लम आ सकती है। तो अगर आप पुलिस में हैं, आईपीएस हैं, आईएएस हैं, या फिर किसी group B, group C, group D job में भी है, तो आपके लिए ऑब्वियस सी बात है पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन करना थोड़ा मुश्किल है। इलीगल कुछ नहीं है, आप कर नहीं सकते। अब ओवरऑल ये जो पर्टिकुलर आप कह सकते हैं कि इवेंट है, ये जो पर्टिकुलर ओवरऑल हैपनिंग आप कह सकते हो this is an attempt towards infiltration. और इस प्रकार के इन्फिल्ट्रेशन अटेम्प्ट्स पैरेलली इंडिया के बहुत से इंस्टीट्यूशनल स्ट्रक्चर्स में चल रहे होंगे। और ऑब्वियसली बात ऐसा बताया जा रहा है कि लश्कर तैयबा का जो टेररिस्ट है कासिम, जो कि पाकिस्तानी साइड पे है, वो लगातार इनके साथ टच पे था। हालाँकि हमारी पुलिस को यह मालूम पड़ गया था कि जो इंडिविजुअल है तालिब हुसैन शाह, इसके लश्कर तैयबा के साथ कॉन्टैक्ट है, इसलिए इसको ढूँढने की कोशिश कर रहे थे। और रियासी के एक विलेज के लोगों ने बड़ी ही मुस्तैदी से इसको पकड़ा है। उनको पुलिस की तरफ से दो लाख का इनाम और गवर्नर साहब की तरफ से पांच लाख का इनाम यहाँ पे अनाउंस किया गया है। तो बेसिकली ये न्यूज हमें बताती है स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर की जरूरत है सारे प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस को, इनफैक्ट इन पॉलिटिकल पार्टीज को भी। क्योंकि देखिए जो पॉलिटिकल पार्टीज की जो मेंबर होते हैं, ग्राउंड लेवल पे जो कार्यकर्ता होते हैं, और यहाँ पे अगर आप देखो तो माइनॉरिटी मोर्चा के IT cell का चीफ, इनकी भी काफी वैल्यू होती है। लोकल लेवल पे जो पॉलिटिशियंस ग्राउंड लेवल पे काम करते हैं वो पहचान वाले लोग होते हैं, समझ वाले लोग होते हैं, पहुँच वाले लोग होते हैं, वो बहुत कुछ करवा सकते हैं। क्या होता है ना कि ग्राउंड लेवल पे एक सरकारी नौकर है, सिविल एडमिनिस्ट्रेशन है, पुलिस है, सिर्फ यही इन्फ्लुएंशियल नहीं है, बड़े बिजनेसमैन है, सिर्फ यही इन्फ्लुएंशियल नहीं है, ओवरऑल ये पॉलिटिकल पार्टी के मेंबर्स भी बहुत इन्फ्लुएंशियल होते हैं। और पॉलिटिकल पार्टी का जो एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर है एक ऐसी चीज है जहाँ पे ज्वाइनिंग से पहले बहुत ज्यादा आपका बैकग्राउंड चेक नहीं हो रहा है। इस बैकग्राउंड चेक को करना बहुत ज्यादा जरूरी है। ऑब्वियस सी बात है, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के टॉप लीडर्स तक आपको पहुँचना है तो डेफिनेटली आपका बैकग्राउंड चेक होगा, बट शुरुआत ज्वाइन करने में आपके ऊपर ज्यादा कोई चेक्स एंड बैलेंसेज नहीं होते। और जम्मू एंड कश्मीर तो एक ऐसी जगह है जहाँ पे बीजेपी ऑब्वियस सी बात है अपनी रीच को फैलाने की कोशिश कर रही होगी, तो यहाँ पे मुस्लिम मेंबर्स को ज्यादा तादाद में बीजेपी का मेंबर बनाना ये अपने आप में पॉलिटिकल, देखो देखिए बीजेपी एक ऐसी पॉलिटिकल पार्टी जिसको बहुत हद तक एंटी मुस्लिम समझा जाता है, तो बीजेपी पॉलिटिकल पार्टी तो चाहेगी ना कि ज्यादा से ज्यादा मुस्लिम्स पार्टी के साथ जुड़े। अभी रिसेंटली प्रधानमंत्री मोदी जी ने भी बोला है कि बीजेपी को टारगेट करना चाहिए कि जो वल्नरेबल मुस्लिम्स हैं, जो कहते हैं ना कि थोड़े उठ नहीं पाए हैं, इकोनॉमिकली वीक हैं, उनको अपने फोल्ड में लाने की कोशिश की जाए, उनकी मदद करने की कोशिश की जाए। तो अब इन सब चीजों के बीच में इन्फिल्ट्रेशन के अटेम्प्ट्स भी बढ़ सकते हैं। तो बेसिकली पॉलिटिकल पार्टी की मेंबरशिप जिस प्रकार से भी ली जाती है उसमें कुछ चेक्स एंड बैलेंसेज आने की जरूरत है, एक बेसिक स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर लाने की जरूरत है, एक प्रॉपर पुलिस चेक, एक प्रॉपर आपका एड्रेस वेरिफिकेशन जो कि नॉर्मल कर एक सरकारी नौकरी में होता है और कुछ प्राइवेट नौकरी में होता है, वो पॉलिटिकल पार्टी की मेंबरशिप में भी होना चाहिए यहाँ पे, क्योंकि लॉन्ग टर्म में ये पॉलिटिकल पार्टीज अगर आप देखो तो एडमिनिस्ट्रेशन के इक्विवेलेंट ही एफिशिएंट होती हैं, इन्फ्लुएंसिव होती हैं, क्योंकि पुलिस वाला, एडमिनिस्ट्रेशन वाला भी पॉलिटिकल पार्टी, अगर वो रूलिंग पॉलिटिकल पार्टी है या एक कंसिडरेबल पॉलिटिकल पार्टी है तो उसके मेंबर्स की बात मानेगा। तो अब ऐसे केसेस में उनके ऊपर चेक्स एंड बैलेंसेस बिठाना, एक प्रॉपर स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर लेके आना, मेंबरशिप को बढ़ाने के चक्कर में मेंबरशिप बनाना बिल्कुल ही आसान कर देना, इन सब चीजों को यहाँ पे अवॉइड करने की जरूरत है। तो एक छोटा सा न्यूज एनालिसिस था जो कि मैंने आपके साथ डिस्कस किया। Thank you for watching friends. Video को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिएगा, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ को शेयर करें। Have a great.